बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। My dear viewers, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो pak study mcqs part 12 हैं, जो तमाम screening test के लिए ये सवालात अहम हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, Sindh was conquered by Muhammad bin Qasim during the dash Umayyad period. MCQs number one में जो है ऑप्शन ए है। नंबर दूसरा क्वेश्चन है, Muhammad bin Qasim was the nephew of Muhammad bin Qasim किसके भांजे थे? नेफ्यू थे किसके? ऑप्शन डी हैं। दूसरे MCQs में हज्जाज बिन यूसुफ के थे। Raja Dahir was the ruler of number third MCQs है। नंबर तीन MCQs में जो ऑप्शन सी है सिंध का। नंबर फोर MCQs है, Dibol and Alor are the name of places of ancient Sindh. Option number four MCQs में जो है ऑप्शन ए है, places of ancient Sindh. Who was Sakesar सका ससा ससाकर कौन था? वजीर of Raja Dahir. Option number MCQs number five में जो है ऑप्शन सी है। क्वेश्चन नंबर MCQs नंबर छः है, Muhammad bin Qasim tortured to death in a prison in Iraq during the Khilafat of Muhammad bin Qasim को जो है कत्ल किया था इराक में, किसके खिलाफत में? सुलेमान के खिलाफत में। MCQs नंबर सेवन है, in 133 A H सात सौ पचास A D the Abbasid overthrew the dash Umayyad. एक सौ तैंतीस ए एच हिजरी या सात सौ पचास ए डी में अब्बासी ने का ख़ात्मा हुआ था और थ्रू हुआ था उमायद, किसका? उमैया का। The Abbasid governor came to Sindh in 140 AH और 757 AD. Abbasid governor जो एक सौ चालीस ए ए हिजरी या सात सौ सात सौ सत्तावन ए डी में आया था, उसका नाम क्या था? हाशिम था। यानी MCQs नंबर आठ में जो है ऑप्शन ए हैं। MCQs नंबर नौ, in 367 AH सात सात सौ सतहत्तर A D Sabuktigin a Turkish slave become the master of Ghazni. Option D है। नाइन MCQs में जो है ऑप्शन डी है। टेन MCQs है, Muhammad bin Qasim important battle was fought against Jaipal near Peshawar in 8 Muharram 392 AH 25 November 1001 AD. Muhammad bin या महमूद का जो पहला जंग हुआ था किसके ख़िलाफ़ हुआ था? जयपाल के ख़िलाफ़ हुआ था पेशावर में आठ मुहर्रम तीन सौ बयानवे हिजरी को या पच्चीस नवंबर एक हज़ार एक ईडी को। ये किसके ख़िलाफ़ हुआ था? ऑप्शन ए है दस एम सी क्यूज़ में ऑप्शन ए है जयपाल। नंबर ग्यारह एम सी क्यूज़ है Abu Abul Abu al-Fath Dawood was the Ismaili ruler of Multan. MCQs number ग्यारह में जो है ऑप्शन बी हैं। नंबर बारह एम सी क्यूज़ हैं Mahmud set out an expedition to Somnath on October एक हज़ार चौबीस ए डी। बारह एम सी क्यूज़ में जो है ऑप्शन बी हैं। तेरह एम सी क्यूज़ हैं Mahmud breathed his last sigh on thirty April. Mahmud ने आखिरी सांस लिया था कब? तीस अप्रैल एक हज़ार तीस ए डी को। तेरह एम सी क्यूज़ में जो ऑप्शन डी है। एम सी क्यूज़ नंबर चौदह है इन डैश यानी ग्यारह सौ इक्यानवे AD the first battle of Tarain was fought between Mahmud Ghori and Rajput under the command of Govind Rai brother of Prithvi Rai Raj Muhammad Ghori defeated in his in this battle. पहला जो ग्यारह सौ इक्यानवे में जंग हुआ था किसके? तराइन और महमूद गौरी के दरमियान राजपूत ने के कमांड में थे कौन? गोविंद राय ब्रदर पृथ्वीराज, जिनमें शिख किसको शिकस्त हुआ था? गौरी को शिकस्त हुआ था ग्यारह सौ बयानवे यानी चौदह एम सी क्यूज़ में जो है ऑप्शन सी है। इन ग्यारह सौ बयानवे पंद्रह एम सी क्यूज़ इन ग्यारह सौ बयानवे AD the second battle of Tarain was fought and Rajput Rajput defeated in this battle. ग्यारह सौ बयानवे में जो दूसरे जंग हुई थी उस जिसमें तराइन को फिर शिकस्त हुआ था, राजपूत ने इस जंग में फतह हासिल किया था। ये कब हुआ था? ग्यारह सौ बयानवे में। एटीन एम सी क्यूज़ हैं। The power of the legislative council was increased by power जो था लेजिस्लेटिव काउंसिल का ये बढ़ा दिया था किसकी? मिंटो मोर्ले रिफॉर्म्स में। नाइनटीन एम सी क्यूज़ हैं। Hindu Urdu controversy of 1867 had far reaching consequences because Hindu Urdu controversy जो अठारह सौ सतासठ में हुई थी इसके क्या नताइज थे? It was the forerunner of two nation theory. ये फॉररनर था किसका? टू नेशन थ्योरी का। ये इससे पहले था।
नाइनटीन MCQs में जो ऑप्शन ए हैं। ट्वेंटी MCQs हैं। The election should be held on the basis of general adult franchise. This demand was made in इंतखाबात कराए जाएंगे आम राय दही की बुनियाद पर। ये किस में ये डिमांड रखा गया था? ऑप्शन बी लखनऊ पैक्ट, यानी इंतखाबात राय दही की बुनियाद पर किया जाएगा। ये किस में, ये किस, ये मुतालबा किस एक्ट के तहत किया गया था? लखनऊ पैक्ट, ऑप्शन बी है इसमें। इक्कीस नंबर पर MCQs हैं। Aligarh Muslim Muslim College started by Sir Syed Ahmad Khan in eighteen seventy seven had a clear program. Aligarh Muslim College शुरू किया था अठारह सौ सतहत्तर को, किसने शुरू किया था? इसका क्लियर प्रोग्राम था। ये आप MCQ इसमें 21 MCQs में जो ऑप्शन ए हैं, to keep the Muslim community abreast with south western part western knowledge, यानी उसको मुस्लिम कम्युनिटी को एब्रेस्ट करना था वेस्टर्न नॉलेज से, यानी उसको आगाह करना था। 22 MCQs हैं। The future form of government would be federal to be joined by the provinces and Indian state. This principle was settled in 22 MCQs में फर्स्ट रोबेल टेबल यानी फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कि फ्यूचर जो गवर्नमेंट होगा वो फेडरल होगा, ज्वाइन किया जाएगा प्रोविंस और इंडियन स्टेट। ये प्रिंसिपल जो था बाईस MCQs में जो है ऑप्शन बी है। तेईस number MCQ, Shimla deputation of 1906 had the following purposes. Shimla deputation 1906 के क्या मकासद थे? फॉर नंबर ए MCQs हैं, for future election in the country Muslim community would be get separate electorate. तेईस नंबर MCQs में जो है ऑप्शन ए है। 24 MCQs हैं, during the Khilafat movement Chauri Chaura tragedy assumed great significance. Which of the following incident are peculiar to that? Khilafat movement में चौरी चौरा जो वाक़या हुई थी उसके क्या ख़ास बात थी उसमें? MCQs नंबर 24 में ऑप्शन बी है, a police station was burnt in a village. एक पुलिस स्टेशन को जलाया गया था। ये जो वाक़या हुआ था चौरी चौरा जो वाक़या हुआ था उसमें एक यह खसूसियात भी थी कि पुलिस स्टेशन को जलाया गया था।
25 MCQs हैं। Chaudhry Rahmat Ali published a leaflet Now or Never, Are We to Live or Perish Forever, issued on January 28, 1933 from Cambridge with the objective. Chaudhry Rahmat Ali ने अपना रिसाला जो था नाउ आर नेवर ये शाया किया था। कब शाया किया था? जनवरी 28 1933 को। कहाँ से? इसका मकसद क्या था? To create a separate and independent Muslim state. ये 25 MCQs में जो है ऑप्शन 25 MCQs में जो है ऑप्शन ए है, to create a separate and independent Muslim state. इसका मतलब ये था। 26 MCQs हैं। Moplah contribution is that. Moplah की कंट्रीब्यूशन क्या थी? MCQs नंबर 26 में ऑप्शन ए है, they took part in Khilafat movement के उन्होंने मोपाला की कंट्रीब्यूशन ये है कि उन्होंने खिलाफत मूवमेंट में हिस्सा लिया। Arya Samaj was founded in 1875। Arya Samaj की बुनियाद कब रखी गई? अठारह सौ सत्तावन में। इसका क्या था? To review and reform Hinduism की रिव्यू, इसकी रिव्यू किया जाए और इसमें इस्लाहात लाया जाए। किसमें? हिंदुइज़्म में। आर्य समाज का जो मकसद था क्या था कि वो रिव्यू किया जाए और रिफॉर्म लाया जाए, इस्लाहात लाया जाए हिंदुइज़्म में। इस वीडियो की अगर आपको समझ आई इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको मिल सकें। Thank you for watching this video.